हेलो बच्चों कैसे हैं आप सब आई होप सब अच्छे हैं कोशन्स करके मजा रहा है हमने बीच में आपको एक दिन का रेस्ट इसलिए दिया था तैकि आप अपने टोपिक्स को अच्छे से रिवाइज कर सकें आपको जो वीक पॉइंट आपको पता चले हैं उनको आप अपना कवर कर सके ठीक है बच्चों आज बात करते हैं कोशन आफ दे डे में The cutting of DNA at specific location became possible with the discovery of Examiner क्या पूछना चाहा रहा है बच्चों Examiner पूछना चाहा रहा है कि DNA की जो cutting है वो भी specific जहना पर वो possible किस चीज की discovery की वज़ा से हुई ठीक है हमें option दिये गए है Selectable markers, ligases, restriction enzymes and props ठीक है बच्चों हम आपको answer अभी नहीं पताएंगे most of the बच्चों को इसका answer पता है लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे इनके use की ठीक है ये जो हमें options दिये गए हैं इनके use की बात करेंगे हम ठीक है ताकि इन से related भी आपके पास कोई question आता है तो वो easily आप उसको attempt कर सके ठीक है Selectable markers क्या होते हैं बच्चों Selectable markers जो होता है वो होता है एक gene होता है जिसको हम introduce करते हैं cell के अंदर mostly वो cell bacterial cells होते हैं ठीक है cultures के दुरान जो हमें confirm करता है कि हमारा जो DNA है या जो भी हम उसमें sequence introduce करना चाह रहे हैं वो cell में पहुंच चुका है या नहीं ठीक है Marker क्या होता है Indigator भी हमें show कर देता है कि वो चीज उसमें पहुंच चुकी है ठीक है बच्चों बात करते हैं Ligase की Ligase Ligase भी enzyme होता है और वो catalytic enzyme जो है वो उस reaction को काम करता है जिसमें दो molecules की joining हो Large molecules की ठीक है बच्चों Ligase का मतलब भी पता चल चुका है अब बात करते हैं Restriction enzymes की Restriction enzymes क्या होते हैं Restriction enzymes जो होते हैं DNA की sequence को Recognize करते हैं ठीक है और वहाँ उनको Cut लगा देते हैं Restriction enzymes को Restriction endonuclease भी खा गया है ठीक है आप सभी को answer स्याद इसी से पता चल चुका है क्योंकि cutting of the DNA इसी के अंदर आया है ठीक है बात अब प्रोप्स की भी कर लेते हैं प्रोप्स क्या होते हैं Single standard DNA और RNA ठीक है जो सर्च करते हैं किसको अपने complementary sequence को ठीक है जब एक sample लिया जाता है काफी सारा genome लिया जाता है उसके अंदर प्रोप्स भी डाले जाते हैं हमें उस प्रोप्स के sequence का पता होता है वो जाकर के हमारे उस specific sequence को सर्च करते हैं complementary sequence को सर्च करते हैं और उनसे जुड जाते हैं ठीक है प्रोप्स का यह यूज होता है ठीक है हमारा answer हमें बता चल चुका है C है ठीक है बच्चों इसका example ECO-R1 हमने पढ़ा हुआ है ठीक है एक interesting बात आपको बताते हैं 1978 में discovery of restriction enzyme के कारण जनोंने इनसकी discovery की थी उनको nobel prize भी मिला था ठीक है यह हमारे DNA cloning में काफी important है बच्चों वो तीन scientist थे बच्चों जनोंने इसकी discovery में nobel prize को share किया था वर्नर आर्बर डेनियल नाथन एन थार्ड वन थे जो है हमिल्टन ओ स्मिथ ठीक है बच्चों यह interesting है fact है थोड़ा से याद रखने के लिए आपको easy रहेगा ठीक है discovery of restriction enzymes और उसकी applications के लिए उनको nobel prize मिला था ठीक है I hope आपके सारे doubt इस questions के related clear हो चुके है जब इस type का question आता है बच्चों हमें answer पता होता है ठीक है अच्छी बात है हम यह कहते हैं लेकिन सार्थ में जो हमें options दिये गए हैं हमें उनका भी उनका भी use पता होना चाहिए ठीक है ताकि उससे भी related कोई भी question आता है तो हम उसको भी attempt कर सकें ठीक है बच्चों कल मिलते हैं next question के साथ तब तक के लिए best of luck and take care thank you